नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे बहुमुखी प्रतिभा के धनी कथाकार Roopasingh चंदेल जी की कहानी, Unki vapasi. तो आइए सुनते हैं कहानी। बस स्टॉप से उनकी ससुराल सात मील दूर थी। जाने का कोई साधन नहीं था पैदल के अतिरिक्त। रास्ता उबड़ खाबड़, ऊंचा नीचा और कहीं कहीं बेहद धूल भरा। मई की दोपहर और आकाश से टपकते अंगारे, चारों ओर दूर दूर तक फैले ठुठियाए खेतों में चेहरे को झुलसा देने वाली गर्म हवा बौखलाई सी दौड़ रही थी। सिर को तौलिए से बांधकर मैं एक योद्धा की भांति भुलभुलाई धूल और तपती ऊंची नीची धरती को नापता हुआ तेजी से कदम घसीटने का प्रयत्न कर रहा था। लू से बचने के लिए पैंट की जेब में प्याज की दो गांठें पत्नी ने ठूंस दी थी। मैं थोड़ी थोड़ी देर में बैग से थर्मस निकालकर कुछ घूंट पानी हलक के नीचे उतारता जा रहा था। रास्ता एक गांव के बीच से होकर निकलता था। निपट तपती दोपहरी में वह गांव चौपालों में दुबका पड़ा था। मन चाह रहा था कि मैं भी किसी चौपाल में दोपहर गुजार दूं। इजाजत चाहने पर शायद कोई मना भी नहीं करता, लेकिन शर्ट की जेब में पड़ा उनका पत्र उस बात की अनुमति नहीं दे रहा था। दो वर्षों बाद मिला था। लिखा था, पत्र पाते ही चले आओ, मैं घोर संकट में हूँ। और मैं रात की ट्रेन पकड़कर चल पड़ा था। रात भर ट्रेन में नींद ना आ पाई थी। सोचता रहा था उनके बारे में। वे मेरी सगी बहन न थीं, पड़ोस में रहती थीं अपने ताया के साथ। सीधी सादी, कम बोलने वाली, प्रतिक्षण काम में लगी रहने वाली। फिर भी ताई ताया की नज़रें उनके प्रति कभी सीधी नहीं रहती थीं। सप्ताह में कम से कम एक बार उनकी ताई कोई ना कोई बहाना निकालकर उन्हें जब तक पीट न लेती, उन्हें चैन न मिलता। वे दोपहर में कभी-कभी अपनी ताई ताया से छिपकर खेलने मेरे घर आ जाती। हम दोनों तब तक खेलते रहते जब तक उनकी ताई की कर्कश आवाज़ हमारे कानों से न टकराती। परकासो, कहाँ मर गई करम जली। उनकी ताई चीखती तो वे सहम कर मेरी माँ से चिपट जाती। माँ उन्हें बहुत चाहती थी। माँ उनके सिर पर हाथ फेरती हुई कहती, चिंता मत कर बेटी, मैं तेरी ताई को कह देती हूँ कि तू अनु के साथ खेल रही है। वे तब भी सहमी ही रहती, क्योंकि वे जानती थी कि माँ के कहने से उस समय ताई कुछ नहीं बोलेंगी, लेकिन बाद में उन्हें मारेंगी जरूर।
यही नहीं, तीन चार दिन तक वे खेलने के लिए घर से निकल भी न पाएंगी। और वही होता, ताई उन्हें किसी न किसी ऐसे काम में लगा देती कि ना वह काम खत्म कर पाती, ना ही निकल पाती। लेकिन जब भी मौका पाती, सीधे मेरे घर आ पहुंचती। पड़ोस में एकमात्र मेरा घर ही था जहां वे खेलने जाती। वे बोलती कम ज़रूर थीं, लेकिन हर क्षण मुस्कुराती रहती थीं। उम्र में मुझसे चार पाँच साल बड़ी थी, इसीलिए मैं उन्हें पहले प्रकाशो दीदी और कुछ दिनों बाद केवल दीदी कहने लगा था। मेरे कोई बहन नहीं थी, इसलिए उम्र के बढ़ने के साथ हमारा यह रिश्ता काफ़ी प्रगाढ़ होता गया था। आज वे किस संकट में पड़ गई हैं, समझ नहीं पा रहा था। वैसे संकट उनके साथ बचपन से ही लगे रहे हैं। जब वे बहुत छोटी थी, दूध पीती बच्ची, तब उनके पिता चल बसे थे। माँ ताई ताया की प्रताड़ना सहकर भी उनके साथ रहने के लिए मजबूर थी, क्योंकि उनके मायके में कोई भी नहीं था। दुधमुही दीदी को छाती से चिपकाए उनकी माँ खेतों में काम करने जाती। उन्हें किसी झाड़ी की छाया में लिटाकर वह दिन भर काम करती रहती। माँ ने मुझसे बताया था कि नन्ही दीदी पैर चला चला कर खेला करती, झाड़ी पर आ बैठी चिड़ियों से गूं गा बतियाया करती थी और जब भूख लगती चीख चीख कर माँ को बुला लेती थी। दीदी मुश्किल से पाँच छः साल की हुई थी कि एक दिन माँ भी उन्हें ताई ताया को सौंप कर पति के पास चली गईं। माँ के आंखें बंद करने के तुरंत बाद ही उनके नन्हे कोमल हाथों को लगा दिया था बर्तन मांजने और झाड़ू लगाने में। अपनी ताकत भर दीदी बर्तन ठीक से ही मांजती, लेकिन ताई को उनकी सफाई पसंद न आती और दीदी पर दो चार हाथ पड़ ही जाते। हर दिन दो चार हाथ खाती हुई ही वे बड़ी हुई, इतनी बड़ी कि मेरे घर खेलने आना भी बंद कर दिया। मैं भी आठवीं पास कर हाई स्कूल में पहुंच गया और साइकिल से पाँच मील दूर के इंटर कॉलेज में जाने लगा। दीदी ने खेलने आना तो बंद कर दिया था, लेकिन माँ से मिलने वे प्रायः आ जाया करती थीं। कुछ देर बैठती और मेरी पढ़ाई के बारे में पूछ लेती। उनकी खुद भी पढ़ने की इच्छा रही थी। एकाध बार घर में कहने पर ताया चीख कर बोले थे, लड़कियों को पढ़ाने का रिवाज हमारे वंश में कभी नहीं रहा, तू पढ़कर क्या मुंशीगिरी करेगी? दीदी मन मारकर रह गई थी। पढ़ाई की बात चलने पर रुआंसे स्वर में वे कहती, चार अक्षर पढ़ लेती तो चिट्ठी तो लिख सकती थी, लेकिन वे बेहद उदास हो जाती।
एक दिन माँ ने बताया, दीदी की शादी की बात चल रही है, शायद जल्दी ही तय हो जाएगी। मैं उस दिन सोचता रहा, दीदी अब चली जाएंगी, एकमात्र दीदी, सगी से भी अधिक। मैं किससे बातें किया करूँगा, किसे दीदी कहा करूँगा। हमारे यहाँ आज भी लड़कियों, विशेषकर गांव की लड़कियों की नियति शादी ही है। वह कभी ना कभी होनी ही थी और उन्हें जाना ही था। दीदी का अब मेरे घर आना लगभग बंद हो गया था। कभी कभार ही उनके दर्शन हो जाया करते थे। कुछ दिन बाद वे भी बंद हो गए। वे पूरी तरह चहार दीवारी के अंदर रहने लगीं। कहीं ना आने जाने का उनके ताया का सख्त आदेश था। वे उनकी शादी दूर के गांव में तय कराए थे, एक किसान परिवार में। लड़का दोजहा था, दीदी से पंद्रह साल बड़ा। इधर उधर दूसरों से सुनी बातों के आधार पर माँ ने बताया था कि पहली पत्नी से शायद उसे एक पाँच साल का लड़का भी है। माँ दीदी के ताया को हल्की सी गाली देती हुई भर्राए गले से बोली थी, करम फूट गए उस बेमाँ बाप की बच्ची के। बूढ़ा खूसट बच्ची की जायदाद समेटने के लिए उसे दूर दराज एक दोजहे के गले मरने जा रहा है। लेकिन माँ के या किसी और के सोचने से दीदी की शादी टलनी नहीं थी। महीना, तारीख, दिन सब पहले ही निश्चित कराए थे उनके ताया। और एक दिन आतिशबाजी और बैंड बाजों की आवाज़ गांव में गूंज उठी थी, जिसने दीदी की सिसकियों को बेरहमी से दबा दिया था। एक काले बदसूरत से आदमी के साथ गुलाब सी सुंदर दीदी एक एक कर अग्नि के फेरे लेने लगी थी, आजीवन एक सूत्र में बंध जाने के लिए। दीदी की शादी करके उनसे पूरी तरह से छुट्टी पा ली थी उनके ताया ने। एक प्रकार से भुला ही दिया था उन्हें। उनकी शादी के कुछ दिन बाद ही मैं पढ़ने के लिए शहर चला गया। दो साल तक उनके बारे में किसी को कुछ भी पता नहीं चला, वे कैसी हैं, सुख में या दुख में। दो साल बाद एक दिन माँ को किसी से पता चला कि वे बहुत कष्ट में हैं। पति उन्हें मारता पीटता और घर से लेकर खेतों तक का काम करवाता है। माँ ने उनकी खबर लेने के लिए किसी तरह उनके ताया से पता लेकर उन्हें तीन पत्र लिखवाए, लेकिन उत्तर नहीं आया। आता भी कैसे? दीदी पढ़ी लिखी होती तो अवश्य अपने बारे में दो शब्द लिख भेजती, लेकिन माँ कहती और आंखें गीली कर लेती। गर्मी की छुट्टियों में माँ ने जिद की उन्हें देख आने को। मुझे जाना पड़ा। भटकता पूछता किसी प्रकार रेलवे स्टेशन से सात मील की पैदल यात्रा करके पहुंच गया था उनकी ससुराल रहमतपुरा।
उस दिन भी निपट दोपहर थी। घर के सारे लोग इधर उधर जमीन पर ढेर थे, लेकिन दीदी बेझर मतलब जौ चना कूट कर साफ करने में व्यस्त थी, पसीने से तरबतर। पति से दीदी ने मेरा परिचय दूर के रिश्ते के भाई के रूप में करवाया था। मैं दो दिन रहा था तब। उन दो दिनों में ही बहुत कुछ समझने को मिला था। दीदी ने दुखी स्वर में कहा था, ताया ने पता नहीं किस जन्म का बदला लिया है मुझे यहाँ ब्याह कर। ये सब कसाई हैं, निरे कसाई। जरा जरा सी बात में रुई की तरह धुनने लगते हैं। लड़के को सिर चढ़ा रखा है, वह और मेरे खिलाफ उनके कान भरता रहता है। कई बार तो मन करता है कि किसी कुएं तालाब में कूद जाऊं। वे और अधिक दुखी हो उठी थी। उसके बाद एक एक कर बारह वर्ष बीत गए। पढ़ाई समाप्त कर मैं नौकरी में आ गया और दिल्ली में पोस्ट हुआ। अपनी शादी में दीदी को लेने गया था। बहुत मिन्नतें करने के बाद उनके पति इस शर्त पर उन्हें भेजने को राजी हुए थे कि मैं शादी के तुरंत बाद उन्हें वापस पहुंचा जाऊंगा। दीदी गांव में सबसे मिली, बहुतों के घर भी गईं, लेकिन अपने ताया के घर झांकने भी नहीं गईं। दीदी के प्रति माँ का लगाव पहले की अपेक्षा कुछ अधिक ही बढ़ गया था। उनके जाने के बाद माँ कई दिनों तक उदास रही थी, यह कहते हुए फिर पहुंच गई बेचारी कसाईयों के घर। कितना दुष्ट है उसका पति। कहता है बच्चे पैदा करने के लिए तेरे साथ शादी नहीं की है, की है अपने सुख और बेटे की देखभाल के लिए। भाग फूट गए बच्ची के। मेरे दिल्ली वापस लौटते समय माँ ने कहा था, कभी कभी प्रकाशों के पति को खत लिख दिया कर आदरपूर्वक, जिससे उसे यह न लगे कि प्रकाशों को पूछने वाला कोई है ही नहीं। जालिम मूढ़ है उसका पति। बेटा जरा सोच समझकर खत लिखा करना। और मैं साल में कम से कम दो बार पत्र अवश्य लिख देता था, कभी दीदी के नाम तो कभी उनके पति के नाम। कभी कभी उनके उत्तर भी आ जाते थे। प्रायः दीदी ही उत्तर लिखवा भेजती थी। सरब श्री सर्वोपमा जोग लिखी, यहाँ सब राजी खुशी है, तुम्हारी राजी खुशी सदा भगवान से नेक मनाया करती हूँ। से शुरू होकर पत्र में खेत खलिहान बाग आदि के समाचार होते और अंत में उर्मिला के लिए ढेर सारा प्यार और आशीष होता। लेकिन उनका यह पत्र संक्षिप्त और पहले के पत्रों से भिन्न था और यह मेरे किसी पत्र के उत्तर में नहीं था। वे अवश्य किसी कठिनाई में हैं। मेरे कदम कुछ और तेज हो गए। जूतों के अंदर तलवे जलने लगे थे और शरीर पसीने से लथपथ हो रहा था।
दीदी के सिर और हाथ में पट्टियां बंधी थी। स्पष्ट था कि उनके साथ पशुवत व्यवहार किया गया था। उन्हें देख क्षणांश के लिए मेरा मन उत्तेजित हुआ, लेकिन अपनी स्थिति का ज्ञान होते ही शांत हो गया और सोचने लगा, हम किस आधार पर यह दावा करते हैं कि स्वतंत्रता के बाद यहाँ क्रांतिकारी सामाजिक आर्थिक परिवर्तन हुए हैं, जबकि यहाँ की सामान्य नारी आज भी दलित है, शोषित है, उपेक्षित और पीड़ित है। शाम को उनके पति से मैंने बात की। दीदी की तबीयत कुछ खराब लगती है, अगर आप इजाज़त दें तो कुछ दिनों के लिए मैं उन्हें दिल्ली ले जाऊं। मेरी बात सुनते ही वे फट पड़े, ले जाओ अपनी बदजात बहन को, मैं इसे फूटी आंखों भी नहीं देखना चाहता। साली जुबान चलाती है, तो क्या तुम्ही को भगवान ने जुबान दी है? खंभे की ओट से दीदी का स्वर सुनाई पड़ा। मैं स्तंभित उस ओर देखने लगा। यह आश्चर्यजनक परिवर्तन देख रहा था उनमें। शायद बर्दाश्त की भी कोई सीमा होती है। ज्यादा चबर चबर की तो नटाई पर पैर रखकर जुबान खींच लूंगा, मदर कहीं की। उनके पति क्रोध से कांपने लगे थे। जरा हाथ तो चलाकर देखो, अच्छा ना होगा। दीदी विद्रोहियों की भांति तनकर खड़ी हो गई थी। पति आगे बढ़े, लेकिन मैं बीच में आ गया और उन्हें किसी प्रकार समझाकर बाहर ले गया। वे सिर पर हाथ रखकर बैठ गए और बोले, भाई तुम इसे कल सुबह ही ले जाओ, तुमने देख लिया ना इसका रंग ढंग। अगर यह दो चार दिन यहाँ और रही तो मैं कुछ अनर्थ कर बैठूंगा। दीदी तो पहले ही तैयार थी, बोली, मैं भी अब यहाँ नहीं रहना चाहती अनूप, जिंदगी भर वापस ना आने की कसम खाकर जाना चाहती हूँ। अगले दिन चलते समय वे ना तो पति से बोली ना ही सौतेले बेटे से, चुपचाप पिछौरी ओर निकल पड़ी थी घर से। दिल्ली आते ही उन्होंने आदत के मुताबिक घर का अधिकांश काम अपने सिर ओढ़ लिया। उर्मिला कुछ अस्वस्थ भी रहती थी। सातवां महीना चल रहा था उसका। दीदी सुबह नाश्ता बनाती, पम्मी को उठाती, स्कूल जाने के लिए तैयार करती और उसे बस में चढ़ाने भी जाती, फिर दोपहर उसे लेने जाती। उनका आगमन अकस्मात हुआ था, लेकिन इससे उर्मिला को बहुत राहत मिली थी। और जब उर्मिला ने बेटे को जन्म दिया तो दीदी की खुशी का पारावार न रहा। तीन दिन बाद जब उर्मिला अस्पताल से वापस घर आई, दीदी ने पड़ोस की औरतों को इकट्ठा कर लिया। किसी के यहाँ से ढोलक भी मांग लाई थी और ढोलक पर उनके सोहर बजने लगे थे। हुए मेरी जान लवकुश वन में हुए, जो घर में होती सास कौशल्या।
उन्होंने उर्मिला को चार महीने तक काम छूने नहीं दिया। कहती, तुम्हारा काम सिर्फ मुन्ने को संभालना है। पम्मी उनसे इतना हिल गई थी कि उनसे ही खाना खाती और उन्हीं के पास सोती। दीदी को आए लगभग दस महीने बीत गए थे। एक दिन पत्र आया उनके सौतेले बेटे का मेरे नाम। लिखा था, बापू सख्त बीमार हैं, हालत अच्छी नहीं है। दीदी उस समय पम्मी के साथ अक्कड़ बक्कड़ बम्बे भो खेल रही थी। पत्र हाथ में देख पूछ बैठी, कहाँ से आया है? आपकी ससुराल से, मैंने कहा और पढ़कर उन्हें सुना दिया। सुनते ही उनके चेहरे पर उदासी की परत जम गई। बिना कुछ कहे वे किचन में चली गईं। पम्मी उनके पीछे पीछे जा पहुंची। बुआ, आप मुझसे नाराज हो गई हैं? नहीं बेटे, तुम चलो, मैं अभी आती हूँ। थोड़ी देर बाद वे वापस आई तो मुझे लगा जैसे वे किचन में कुछ काम करने के बहाने रोती रही हैं। रात में उन्होंने तबीयत ठीक न होने का बहाना कर खाना नहीं खाया। आधी रात के बाद अचानक नींद खुलने पर मुझे दीदी के कमरे से सिसकने की आवाज़ सुनाई दी, लेकिन उसे भ्रम समझकर मैं फिर सो गया। सुबह नियम पूर्वक उठकर उन्होंने पम्मी को तैयार कर स्कूल भेज दिया। उर्मिला को नाश्ता दिया और मेरा नाश्ता लेकर मेरे पास आ बैठी। मैं नाश्ता करता रहा और वे मेरे चेहरे की ओर रह रहकर देखती रहीं। क्षण भर बाद मैंने पूछ ही लिया, दीदी आप कुछ? हाँ अनूप, मैं कुछ कहना चाह रही थी। हाँ हाँ कहो ना। तुम आज रात की गाड़ी से मुझे वहां पहुंचा दो। क्या कह रही हैं आप? आपने तो वहां कभी। मैं आगे कुछ कहता इससे पहले ही वे बोली, अनूप वे हृदयहीन हैं और हो सकते हैं, लेकिन मैं तो नहीं। अगर उन्हें कुछ हो गया तो? नहीं अनूप, वे सारी बातें गुस्से के साथ ही खत्म हो गईं। उनकी आंखें गीली हो आई थीं। मैं विस्मित उनके चेहरे की ओर देखता रह गया था। तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानियाँ आपको अच्छी लगती हैं और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।